नमस्कार आप देख रहे हैं दिललन टॉप हम सब वीकेंड में आ रहे थे और साटड़े शाम को एक लाइंगी ख़वर आई की दिगज अक्टर अमिता बच्चन को नना विटी होस्पिटल में मुंबई के एडमिट किया गया तो जब यह ख़वर ब्रेक हुई तो सब के मन मे अफकोस बहुत सारी चिंता एक साथ आ गई और उन्होंने सोचा कि यह क्या हो गया है अफकोस जब यह सारी खवरे आती है तो मन घवरा जाता है सभी घवरा गया और इसी घवराहट में उन्होंने शेर करना शुरू कर दिया लेकिन इसी शेरिंग के बीच अमिता बच्चन ने ट्वीट कर दिया उन्होंने कहा कि मेरी जो कोरोना रिपोर्ट है वो पॉसिटिव आई है और जो हॉस्पिटल है उसमें मुझे अडमिट करवा दिया गया है हॉस्पिटल के जो अधिकारी हैं वो सब को इन्फॉर्म कर रहे हैं और जो बाकी लोग है मेरे घर के उनकी अभी वेट कर रहे हैं उनकी रिपोर्ट की पिछले दस दिनों में उन्होंने कहा कि जो भी मेरे संपर्क में आये हैं उनसे जोड़े लोग जो रहे उनसे मैं अनुरोद करता हूं कि कृपया खुद की जांच करा ले अफकॉस ये जो चिंता की खबर आई तो जब पहले एक लाइन लिखी हुई आई तो रिचा चिंटा ने लिखा कि 2020 तो मिस से जादा मनहूस होना बंद करो और फिर जैसे ही अमिता बच्चन ट्वीट किया तो सभी के रिक्शन दाने शुरू हो गए अफकॉस उनके लिए दुआए मांगी तो जा ही रही है तापसी पंदू ने ल बस हम यही दूआ करेंगे कि वह भी ठीक हो जाएं आप भी यहीं करें यह वीडियो देखने के लिए शुक्रिया ललन टॉप के साथ बने रहें कुछ कहना चाते हों अपनी फीलिंग्स शेयर करना चाते हों तो जरूर कॉमेंट बॉक्स में लिखे दी ललन टॉप मतलब आपकी खबरें पढ़ने का एक्सपीरियेंस बदलने वाली वेबसाइट यूट्यूब और फेस्बुक पर भौकाल काटने के बाद अब बारी है अप की ललन टॉप एप जो लॉँच होते ही कुछ ही घंटों में बन गया था नमबर वन प्ले स्टोर से एंड्रोइड एप इंस्टॉल कीजिए और जोड़े रहिए ललन टॉप खबरों से अब एक ही जगह पर मिलेंगे पलिटिकल किस से ललन टॉप शो चुनावी कवरेज परताल और आसान भाशा में पाईए ललन टॉप की वीडियो सब से पहले पेस्बुक और यूट्यूब से भी पहले खबरे और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन बड़ी खबर हो या फिर हो किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको हैं बताने इतना ही नहीं क्रिकेट मैच का स्कोर और इलाके में मौसम का जोर भी जानिए आज ही गूगल प्ले झाल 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 झाल